चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे। भजो राज श्यामा श्री Prannath, सखी जीवन हमारो होए। श्री महामति कहे साथ जी, भया चर्चा का वखत। अब तुम सुनियो चित दे, लाल आगे आए बैठे इन तखत। लाल आगे आए बैठे इन तखत। ब्रज रास दो अखंड कर चेतन बुद्धि फिरे मन। ए ब्रह्मांड तीसरा जहाँ मोहम्मद आए रोशन। जहाँ मोहम्मद आए रोशन। रास लीला खेल के।
सभी सुंदर साथ को Pranam Ji. बरसात के इन दिनों में जब हम देखते हैं कि बारिश अभी हो रही है, इसी समय पे जो किसान हैं उन्होंने धरती पे कुछ उगाने के लिए अपने परिश्रम से कुछ बीज रोप दिया है। कुछ समय के बाद इस मौसम के परिवर्तन होने के बाद जब सूर्य उगेगा और धूप लगेगी, तब जाकर वो बीज भी एक अंकुरित रूप से फूटेगा और वो भी किसी न किसी समय पे वो फल देगा। उसी प्रकार से आज हम इस समय पे वाणी और वितक की चर्चा सुन रहे हैं। वितक जो लालदास जी के हृदय पे स्वयं महामती जी बैठे हुए हैं और वो हम लोग के हृदय पे वही बीज डालना चाहते हैं। बीज वो तीन तकरार के रूप में उन्होंने कह दिया है और तीन तकरार में हमने ब्रज को भी जाना। हमने कल उसी दौरान रास के उन लीलाओं को जाना जहां आज दिन तक हर कोई साधक वहां पे जाना चाहता है, परंतु हम इस दुनिया में रहते रहते हमने ना कोई ध्यान किया, ना तप किया, ना ज्ञान के ही कुछ पिपासा किया। फिर भी इस निस्बत होने के कारण ही हमें ये बताया जा रहा है कि हम उस परमधाम की आत्मा हैं और तुम्हें जो ब्रज और रास की खेल तुमने कर लिया है, तो अब तुम्हें उस आत्म जागृति की ओर जाते हुए अपने घर की तरफ लौटना है।
रास की उस खेल के बाद जब वाणी ये वर्णन करती है, रास खेल खेले फिरे घर, वो रास खेलने के बाद हम कहाँ पे गए? हम यहाँ इस दुनिया में नहीं आए, हम पहले अपने घर परमधाम की ओर गए। और परमधाम के बाद जब ये धनी समझते हैं कि जो सखियां हैं उनके जो इच्छाएं हैं वो पूर्ण रूप से पूर्ण नहीं हुआ है, तब जाकर यहाँ पे वाणी कहती है, ब्रज रास दो खेल माहे, ये दुख तामसियों को देखे ना है। जब वो तामसी सखियां जिन्होंने ब्रज की और रास की जो खेल खेला था, उस खेल में उन्होंने क्या किया? उन धाम धनी के ऊपर पूर्ण रूप से विश्वास करते हुए वो ब्रज और रास को पार कर गए। और जो ब्रह्म आत्माएं ब्रज और रास में स्वयं धामधनी के ऊपर विश्वास करते हैं, उनके ऊपर बाहरी रूप से दुख दिखाई देता है, वो दुख कुछ है नहीं, तो वो दुख उनको हुआ नहीं, वो धामधनी के ऊपर ही कुर्बान रहे। इस कारण से अब उनकी जो इच्छा है वो बची रह गई। तो उसी इच्छा को पूर्ण करने के लिए अब धामधनी क्या करते हैं, वो एक हुक्म देते हैं, ये हुक्म चौदह भवन। अब धामधनी चौदह भवन को निर्माण करने के लिए फिर से एक आदेश देते हैं और तब जाकर ये स्वप्न का ब्रह्मांड फिर एक बार बनता है, जिसको हम तीन तकरार के रूप में जानते हैं। तीसरे दिन पे ही हम उस चौपाई में जा रहे थे, आज जाकर वो चौपाई पूर्ण हो रही है। हम ये ना सोचे कि हमें तीस दिन का जो समय मिला है उसको जल्दी जल्दी से ख़त्म करना है। हम एक ब्रह्म सृष्टि है और ब्रह्म सृष्टि होने के नाते हमको ये लीला जाननी ही है। लेकिन जिस प्रकार से आज इस समाज में हम इस बीतक को एक पद्धति के रूप में ले चुके हैं, एक संस्कार के रूप में ले चुके हैं, और हम ये चाहते हैं कि बरस में एक बार हम एक महीने के लिए ये एक बार दोहरा दे तो हमारा जो ब्रह्म सृष्टि होने का नाता है वो पूर्ण हो जाता है। कोई ये सोचता है कि हम इस वाणी को और बीतक को सुनने के लिए एक दो बार आ जाएंगे तो हमारे जो ब्रह्म सृष्टि होने का निस्बत है वो पूर्ण हो जाएगा, लेकिन हम ही सोचे क्या वो निस्बत इस प्रकार से पूर्ण होगा या नहीं। तो धामधनी यही कह रहे हैं कि हाँ, अब रास से फिरते हुए हम यहाँ इस दुनिया पे फिर से नहीं आए, वो कौन आए, यहाँ पे कौन लोग उस प्रतिबिंब की जो रास की लीला है उन्होंने किसने खेला, हम पहले भी कह चुके हैं। वो प्रतिबिंब की रास की लीला वहाँ पे स्वयं कुमारी का सखी तथा Veda ऋचाएं ने छत्तीस हजार सखियों के रूप में कृष्ण जी के अंदर जो योग माया की शक्ति बैठी हुई है उसके साथ लीला किया। धामधनी कहते हैं, दिन ग्यारह ग्वालो भेष। दिन ग्यारह तक क्या था? ग्वाल भेष था। तब धनी का नहीं आवेश। उस ग्वाल के अंदर जो कृष्ण जी थे उनके अंदर स्वयं धाम धनी की आवेश शक्ति नहीं था। अब जाकर वो आगे बढ़ते हुए कहते हैं कि सात दिन गोकुल रहे, और सात दिन वो कहाँ रहे? गोकुल पे रहे, चार दिन मथुरा कहे। तब जाकर हमें ये समझ में आता है कि कृष्ण जी जिसके अंदर स्वयं Prannath जी बैठे हुए थे, वो ग्यारह वर्ष और बावन दिन तक लीला करते हुए वो धाम की तरफ चल गए। और जो अब जाकर जो कृष्ण जी धरती पे आए हुए लीला करने के लिए, वो योग माया के ब्रह्मांड के शक्ति है। और जो सखियों के अंदर है वो परमधाम की आत्मा ना होकर स्वयं Veda ऋचाएं तथा अक्षर ब्रह्म की जो सुरताएं हैं वो है। तो इस प्रकार से हमें ये समझ में आया। अब जाकर जो कृष्ण जी हैं उन्होंने गोकुल में जो लीला किया और जो चार दिन मथुरा पे लीला करते हैं, चार दिन मथुरा में वो क्या-क्या करते हैं? वो अनेकों लीलाओं में जो मुख्य है वो कंस का वध करते हैं। जो कंस के वध के समय पे जब अब कंस का वध हो चुका है, सब लोग जयकारा लगा रहे हैं, उग्रसेन को लाया जाता है और मुकुट पहनाया जाता है, तब जाकर देवकी और वसुदेव को कारागार से छोड़ दिया जाता है। अब जो ग्वाल भेष है उनके पास, अब वो क्या करते हैं? उस ग्वाल भेष को वो निकालते हैं तथा जो श्रृंगार है वो किसका है? वो राज श्रृंगार है। राज श्रृंगार जब करते हैं तब कहा जाता है कि तब बल पराक्रम ना लहियो लगार। वो कहा जाता है कि जो योग माया के ब्रह्मांड जैसो शक्ति आई थी, अब वो कृष्ण जी के अंदर से चली जाती है जब वो ग्वाल भेष को उतारा जाता है। अब वहां पे वो कौन रह जाते हैं? तब अचानक वो याद करने के लिए ही वहां पे रहते हैं। जरासंध वहां पे आकर आक्रमण करने की स्थिति बनाता है तो वो डर जाते हैं। वो कृष्ण है जिसको हम परमात्मा मान के अभी बैठे हुए हैं, लेकिन वो भी डर जाते हैं, उनको अपने स्वरूप की पहचान नहीं है। वो वाणी में कहा जाता है कि अब वो क्या करते हैं, ये याद जब करे आया विचार, जब वो याद करते हैं तब विचार आता है मैं कौन हूँ, कृष्ण विष्णुमय भय निर्धार। अब वो कृष्ण जी अपने आप को विष्णु होने का जो अवतार है वो पता लगाते हैं। ये हम नहीं कह रहे हैं, ये स्वयं प्रकाश हिंदुस्तानी के प्रगट वाणी कह रही है।
महाराजों की जो बातें हैं हो सकता है कभी इधर हो कभी उधर हो, लेकिन जो ब्रह्मवाणी हमें कुछ ज्ञान देती है वो कभी इधर उधर नहीं हो सकता। तो हर सुंदर साथ, हर ब्रह्म आत्माओं का ये पालन करना ही चाहिए कि हमें अपने वाणी जो स्वयं परमधाम की परमात्मा ने हमें ब्रह्म सृष्टियों के लिए दिया गया है वो पत्र को पढ़ना चाहिए। तब जाकर हमें ये पता चले कि हमें किसके पूजन करते हुए आगे बढ़ना चाहिए और कौन किसका हाथ पकड़ने से हम उस परम धाम तक पहुंच सकते हैं। अब कृष्ण जी के ये लीला के बाद 120 बरस के बाद जब कृष्ण जी अपने मृत्यु के सैया पर लेटे हुए हैं, मैंने याद किया था कि ती-, तीसरे दिन पे मैंने एक प्रश्न पूछा था। मैंने यहाँ पे सबको ये कहा था कि वो कृष्ण कौन है और वो राधा कौन है और वो रुक्मणी कौन है। कृष्ण जी ने राधा जी से शादी क्यों नहीं की थी? तो इसी कारण से यही प्रश्न से हमारी त्रिधा लीला के जो भेद है वो समझ में आती है। तो अब जाकर जो हमने शुरुआत से कृष्ण जी के जो तन है उसके अंत तक जो लीला हमने समझा, उसी के अंदर त्रिधा लीला आ गए। अब इसी को एक शॉर्टकट में बताया जाए तो क्या कहा जाएगा? 11 बरस और 52 दिन कौन लीला किया? स्वयं Prannath जी ने कृष्ण जी के अंदर। उसी प्रकार जो 11 दिन का लीला हुआ वो किसने किया? योग माया के ब्रह्मांड की शक्ति ने। अब जो बचा कुचा जीवन है, जो कृष्ण जी गीता का उपदेश देते हैं, वो कौन दे रहे हैं? वो स्वयं विष्णु भगवान दे रहे हैं इस दुनिया के। तो इस प्रकार से जो त्रिधा लीला की बात कही गई है वो एक तन है और उस तन के अंदर तीन शक्तियों ने लीला किया है। उदाहरण के रूप में हम यहाँ स्वयं बीतक को अध्ययन कर रहे हैं। तीन स्वरूप की बीतक हम शुरुआत में ही हमने कहा, तीन स्वरूप जिस प्रकार से स्वयं शरीर अलग-अलग है, लेकिन यहाँ पे अंदर नाचने वाला, खेलने वाला, लीला करने वाला एक ही है। लेकिन वहां पे तन एक है त्रिधा लीला में, लेकिन खेलने वाला अलग-अलग है। तो इस प्रकार से जब हम इस बात को समझ लेंगे तब हम धामधनी से जुड़ जाएंगे। अब किस प्रकार से हम ये लीला करने के बाद हम परमधाम की आत्माएं तो अभी भी धाम पे है, इच्छा को पूर्ण करने के लिए अक्षर ब्रह्म को ये कह दिया गया है कि अब जाकर सृष्टि रचना कर लो और एक कारण बनाओ जिसके कारण ब्रह्म सृष्टियाँ उस खेल में जा सके और उनकी जो दुख की इच्छाएं हैं वो पूर्ण हो सके। तब जाकर यहाँ पे वो कहाँ पहुँचते हैं?
तब जाकर सृष्टि की रचना होती है और सृष्टि की रचना होने के बाद यहाँ पे कहा जाता है कि वो फिर से यहाँ जो अक्षर ब्रह्म की सूरत ने इस संसार को बनाया, वो स्वयं यहाँ पे आते हैं मोहम्मद के रूप में। अरब की धरती है, अरब की धरती में उस समय की बात है जब एक दिन में एक मूर्ति का पूजन होता था। तीन सौ पैंसठ एक साल में है तो तीन सौ पैंसठ मूर्तियों का पूजन होता था। तो इस प्रकार से हम स्वयं अपनी गति को छोड़ते हुए मनुष्य क्या करता था, परमात्मा को ना ढूंढते हुए सिर्फ एक मूर्ति का पूजन करता था। तो उसको ज्ञान देने के लिए और ब्रह्म सृष्टियों को एक प्रमाण देने के लिए अब धाम धनी क्या करते हैं कि तन कोई भी हो, लेकिन उस तन के अंदर स्वयं अक्षर ब्रह्म की जो आत्मा है वो कार्य कर रही है और स्वयं धाम धनी के जो जोश है वो कार्य कर रहे हैं। तब जाकर कुरान के अंदर अब साक्ष्य मिलते हैं। समाज में जितने भी लोग यूट्यूब में भी देखेंगे या जितने भी लोग यहाँ पे बैठे हुए भी हैं, अब हम ये सोचें कि जब हमने कुरान पक्ष को रखा, ज़्यादातर लोग यही सोचेंगे कि कुरान पक्ष कहते ही ये मुसलमान की बातें क्यों कर रहे हैं। लेकिन क्या वो परमात्मा मुसलमान का, वो हिंदुओं का, वो क्रिश्चियनों का अलग-अलग है? लेकिन हम सबको पता है कि वो परमात्मा एक है, लेकिन फिर भी हम अपने ज्ञान को ना बढ़ाते हुए, अपने मन को कुंठित करते हुए उस सत्य को पहचानना नहीं चाहते और जो शास्त्रों में थोड़ा सा ज्ञान लिखा हुआ है उस ज्ञान को लेते हुए जितने हमारे हृदय में पात्रता है उसको समझते हुए हम ये सोच लेते हैं कि हमने पूर्ण ज्ञान प्राप्त कर लिया है। लेकिन वो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा एक है। सृष्टि जब नहीं थी वो था, वो धर्म था, वो सत्य था और वो परमात्मा था। जब संसार की रचना हुई, संसार की रचना के बाद ही तो मनुष्य तन बना, और जब मनुष्य तन बना तब जाकर तो एक मनुष्य के बुद्धि में आया कि धर्म होता है, और धर्म के बाद उनको यह पता चला कि पैसे के लिए संप्रदाय भी बना लेना चाहिए। सत्य को अपनाने के लिए भी उन्होंने संप्रदाय बनाया। तो इस प्रकार से जब मत इस तरह आगे बढ़ती गई, आज समाज में हम ये देखते हैं कि हर कोई अपना अपना परमात्मा कहता है, लेकिन मूल पे यदि जाएंगे तो सबका परमात्मा एक है, चाहे वो मुसलमान का हो, चाहे वो Hindu का हो, बौद्ध का हो या जैनी का।
तो इस प्रकार से हम ये ना देखें कि हम कौन से संप्रदाय से हैं, हम ये देखें कि हमारे अंदर की जो चेतना है वो कौन है और वो चेतना किससे जुड़ी हुई है। जब इस प्रकार से हम अपनी चेतना को उस परम धाम से या परम सत्य से जुड़ाते हैं तब जाकर उस परम सत्य का उजागर हो सकता है। लेकिन जब तक हम अपने अंदर अपने आप को एक मनुष्य सोचेंगे और मनुष्य के अंदर जो संप्रदाय से हम जुड़े हैं उस संप्रदाय से जुड़ेंगे, तब जाकर हम अपने ही भाई और बंधु से अलग होंगे। तो इस प्रकार कुरान की पक्ष चल रहा था। कुरान में अब साक्षियां आती है कि किस प्रकार से इस दुनिया में छह दिन की लीला होगी। छह दिन, प्रथम दिन का लीला है ब्रज का, दूसरा दिन रास, तीसरा दिन का लीला स्वयं अरब की धरती में होने वाली लीला को कहा जाता है, चौथा दिन का लीला जो हम देवचंद्र जी के बीतक को कहेंगे, और पांचवें दिन की लीला जो स्वयं मिहिराज जी के अंदर स्वयं Prannath जी लीला कर रहे हैं उनको कहेंगे, और जो छठवें दिन की लीला है वो आज को कहेंगे जो ब्रह्म सृष्टियाँ लीला कर रहे। तो इस प्रकार से कुरान पक्ष में ये चीजें लिखी गई है, लेकिन वहाँ पे ब्रज और रास कह के नहीं कहा गया। वहाँ कहा गया है कि हुद नबी के घर में तूफान आया था, नूर नबी के घर पे तूफान आया था, तो वो अरबी के ही भाषा में क्या किया गया, संकेत रूप में दिया गया। लेकिन वो खोलेगा कौन? लेकिन खोलने वाला व्यक्ति स्वयं कौन है? वो परमात्मा है। उसके शक्ति ही आने के बाद ही वो कुरान हो, चाहे वो Veda हो, चाहे वो अनेकों शास्त्र हो, वही आकर खोल सकता है। तो इस प्रकार जब अरब में आए तब क्या होता है,
जब मोहम्मद साहेब की नौ सदी बीतक।
जब मोहम्मद साहब की 900 सदी बीतक बीत जाती है, 990 ऐसे कहा जाता है कि वो जो मोहम्मद है उनका अब मृत्यु हो गया। लेकिन उनके शरीर, मोहम्मद का अर्थ क्या है, जो महान है, जो परम सत्य की ओर जाना चाहता है, उसी को मोहम्मद कहते हैं। लेकिन हम आज उस बंदे को जो 1430 हिजरी संवत में पूर्व आया था उसको हम मोहम्मद कह रहे हैं, लेकिन मोहम्मद भी वो नहीं है। मोहम्मद जो उनके अंदर बैठकर जिसने कुरान को कहा वो मोहम्मद है। तो वो जो तन था उसका तो सिर्फ तिरसठ बरस तक ही लीला हुई और तिरसठ बरस के बाद उनकी मृत्यु हो गई। तो अब धामधनी यहाँ पे अब राज खोलते हैं कि ब्रह्म सृष्टियाँ और स्वयं श्यामा जी तथा राज जी इस धरती पे कब आएंगे। तब यहाँ पे वो कह रहे हैं कि जब मोहम्मद के बीते हुए 900 साल और 9 महीने बीत जाएंगे तब जाकर इस धरती पे वो स्वयं अपने ब्रह्म आत्माओं के साथ आएंगे।
सम्बत सोह्र सय अडतिसे आसो सुदी चौदस को।
तो यहाँ पे अब धामधनी स्वयं देवचंद्र जी के रूप में इस धरती पे आते हैं। वो मारवाड़ है जिसके गांव उमरकोट, वहाँ उस धरती में 1638 में जब आसोज का शुक्ल पक्ष 14 में उनका जन्म होता है। शरीर के रूप में उनने जन्म लिया है। उनके अंदर स्वयं श्यामा जी के सुरता है और स्वयं धामधनी उनके हृदय में है, लेकिन आज उनको ये पता भी नहीं। गांव में अब जब ये छोटे बालक हैं, उनके माता पिता हैं मत्तू मेहता और कुंवर बाई, वो खुश होते हैं और अपने बच्चे को लाड प्यार से वो पालते हैं, जिस प्रकार से एक माता पिता अपने बेटे और पुत्री को पालना चाहिए। धर्म का ज्ञान भी है उनके पास, वो राधा वल्लभी मार्ग से जुड़े हुए हैं। तो अब जाकर उनके अंदर वो धर्म के ज्ञान का संस्कार बैठ जाता है। ज्ञान की बातें छोटे से ही यदि बच्चे को दिया जाता है तब जाकर वो ज्ञान की बातें कल जाकर सोच सकता है। लेकिन आज की दुनिया में हम ब-, अपने बच्चे को ज्ञान ना देकर अब हाथ में मोबाइल देते हैं। हम अपने बच्चों को धर्मशास्त्र का ज्ञान ना देकर हम मूवी और सीरियलों की बात करते हैं। जब इस प्रकार के संस्कार इस समाज में फैलता है तो हम इस समाज को उन्नति की ओर ले जा सकते हैं या अधोगति की ओर। उस समय की बात है जब हर कोई धर्म के कार्य करना चाहता है, शास्त्र पढ़ना चाहता है। इसीलिए तो द-, देवचंद्र जी के अंदर ये इच्छा होती है, जब भैया 11 बरस तब मन में
उपज्यो विचार।
मैं कौन, कहाँ थे आया, कहाँ है मेरा भरतार। धामधनी यहाँ पे चौपाई से कह रहे हैं कि वो अब बालक 11 साल का हो चुका है। धर्म की बातें वो सुनते सुनते बड़ा हो रहा है और उसके मन में एक दिन ये विचार आता है कि मैं कौन हूँ, मैं कहाँ से आया हूँ और मुझे जाना कहाँ पे। हर कोई उस परम सत्य को जानना नहीं चाहता। इस दुनिया में यदि हम देखें, संसार में कितने लोग हैं, संसार में बहुत सारे लोग हैं और संसार के बहुत कम लोगों को ये इच्छा होती है कि मैं उस परमात्मा को प्राप्त करूं और उसको पाऊं। लेकिन उनमें से भी काफी लोग होंगे जो सच में प्रयास करेंगे उसको पाने के लिए। एक ऋषि कहते हैं कि प्यास होना ही चाहिए, बिना प्यास के हम उस जल को प्राप्त नहीं कर सकते। आज हमारे पास वो प्यास है या नहीं? वो कहते हैं धन्यवाद आपको जो आप यहाँ पे आए, धन्यवाद आपको जो आपके अंदर जो प्यास है वो आपको यहाँ तक खींच के लाए।
लेकिन हो सकता है वो प्यास आधा अधूरा ना हो, हो सकता है सिर्फ वो एक दिखावा हो और वो प्यास जो हम देख रहे हैं वो सिर्फ एक जिज्ञासा हो, और हो सकता है वो एक दर्शक के भांति यहाँ पे सुनने के लिए आया। वो ऋषि कहते हैं कि यदि वो प्यास है तो तुम्हें क्या करना चाहिए? क्या तुम उस प्यास के लिए, यदि तुम एक मरुभूमि में हो और वो जब तुम्हें प्यास बढ़ रही है, तुम्हें कहीं पे भी पानी नहीं मिल रही, और एक बंदा कहता है तुम्हें कि मैं तुम्हें जल तो दूंगा, लेकिन जल देने के बाद जब तुम जल को पी लोगे तब तुम्हें मार दूंगा। तब यदि वो व्यक्ति उस जल को पीता है और स्वीकार करता है कि मुझे मरना है, तो हाँ, वो हमारा प्यास सार्थक है। कहने का तात्पर्य क्या है? कहने का तात्पर्य ये है कि जो हमारे अंदर परमात्मा का प्यास है, वो परम सत्य का प्यास है, यदि वो प्यास हम स्वयं ये ना सोचे कि वो परमात्मा मिलने कोई देगा, जरूर देगा, लेकिन वो देने के बाद जो खुद का जो अहम है वो मिट जाएगा। जो आज हम सोच रहे हैं कि मैं हूँ, वो मिटाने के लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा। तो वो यही कहकर समझाते हैं कि वो बीज है जो अंकुरित तो होगा, लेकिन वो अंकुरित होने के लिए आपको इच्छा करना ही होगा। वो वृक्ष बनाने के लिए आपको इच्छा करना ही होगा, और वृक्ष बनाने का ताकत कोई और किसी के पास नहीं, वो स्वयं के पास होता है। एक कहानी के मार्फत आप लोग को कहना चाहूँगा कि एक गौतम बुद्ध थे जिनके पास बहुत सारे शिष्य आते। शिष्य में से एक शिष्य उठता है और पूछता है कि पूछने ही वाले के लिए जो प्रश्न आगे बढ़ाने ही कोशिश करता है, गौतम बुद्ध को सब कुछ पता है। वो रोक देते हैं और कहते हैं ये एक पत्र ले, और पत्र लेने के बाद गांव घर में तू चले जाना, वहां पे जाकर जो इच्छाएं हैं हर किसी का लिख कर लाना। जब वो इच्छा तू जानेगा और लाएगा तब तेरा प्रश्न भी सुनूंगा और तेरा उत्तर भी दूंगा। तब जाकर गौतम बुद्ध के जो वो शिष्य है वो दौड़ के जाता है और जल्दी जल्दी से उत्तर लेके वो आता है और प्रश्न वो पूछता है कि वो कहता है कि आप हमेशा कहते हो कि जो परम सत्य पाना चाहता है, जो परमात्मा पाना चाहता है, उसको परमात्मा अवश्य मिलेगा, लेकिन वो क्यों जो शिष्य यहाँ पे रहते हैं, आपके कहे हुए मार्ग पर चलते हैं, उनको परमात्मा क्यों नहीं मिला? तब यहाँ पे वो पत्र को दिखाने के लिए वो कहते हैं, पत्र में अब वो बुद्ध कहते हैं कि वहाँ पे जो इच्छाएं हैं उनमें से किसने लिखा है कि मुझे मुक्ति चाहिए, उनमें से कित-, किसने लिखा है कि मुझे परमात्मा चाहिए। जब उस पत्र को देखा जाता है कि वहाँ सांसारिक इच्छाएं तो लिखी हुई हैं, लेकिन वहाँ किसी ने ये नहीं लिखा कि मुझे परमात्मा या परम सत्य चाहिए।
तो उसी प्रकार से आधा अधूरा जब मन होता है और जब आधा अधूरे मन में हम तप करने की, चितवनी करने का प्रयास करते हैं, तो वो आधा अधूरे मन से कभी भी उस परम सत्य को नहीं पाया जा सकता। तो यही कह रहे हैं कि आप में यदि इच्छा हो तो वो बीज अब हजारों बीज के रूप में बन सकता है, और यदि आपकी इच्छा ना हो तो वो बीज थोड़ा सा अंकुरित होते ही मर भी सकता है। तो इस प्रकार आज देवचंद्र जी के अंदर वो बीज उत्पन्न हुआ। वो निस्बत के कारण ही वो बीज उत्पन्न होने के कारण मैं कौन हूँ, मैं कहाँ से आया हूँ और मुझे जाना कहाँ पे है, वो ये प्रश्न पूछ रहे हैं। तब जाकर आगे वो खोज के लिए किस प्रकार वो जाते हैं।
एक देहुरा तहाँ रहे तामे सूरत पिंगल श्याम।
तब धामधनी की आज्ञा से जो देवचंद्र जी वहां पे कार्य कर रहे हैं, देवचंद्र जी अब अंदर ही अंदर ये सोच रहे हैं कि किस प्रकार से परमात्मा को पाया जाए। तब यहाँ गांव वाले से कहीं नगर पे जाकर वो पूछते हैं कि परमात्मा कहाँ पे मिलेगा। तब वहाँ के गांव वाले कहते हैं कि वही पिंगल श्याम की मूर्ति जो मंदिर है उनके परिक्रमा करना, और वो परिक्रमा करते हुए आपको अवश्य ही वो स्वयं परमात्मा दर्शन देंगे। तब जाकर स्वयं देवचंद्र जी अब तीन-तीन घंटे परिक्रमा लगाते हैं। लेकिन तीन घंटे के बाद पैर तो दर्द करता है, मन थोड़ा सा शांत हो सकता है, शरीर में स्फूर्ति आ सकती है, लेकिन वो परम सत्य का ज्ञान कभी नहीं मिल सकता, वो परम सत्य कभी दिखाई नहीं दे सकता। तो इस प्रकार से वो पांच बरस तक साधनारत रहते हैं, अपने शरीर को कष्ट देते हैं, लेकिन फिर भी उनको जब कुछ नहीं मिलता तब वो निश्चित कर लेते हैं कि मुझे ज्ञान तो चाहिए, मुझे खोज तो करना ही है। तो खोज करने के लिए इस स्थान पे कोई ऋषि मुनि नहीं आते। तब जाकर अब वो कच्छ देश को जाने की इच्छुक रखते हैं। लेकिन वो इच्छा कैसे उत्पन्न हुआ कि जब उनके जो पिता है वो मतु मेहता, वो व्यापारी है, और व्यापार करने के लिए जब अपने बेटे को वो व्यापार सिखाने के लिए कच्छ देश में ले जाते हैं, तब वो साधु संत को देखते हैं, और जब वो साधु संत को देखते हैं तभी उनकी इच्छा उत्पन्न होती है। हम यहाँ पे इस चीज़ में भी एक ज्ञान ले ही सकते हैं कि जिसके अंदर जो चीज़ है उसको बाहर वही दिखाई देता है। देवचंद्र जी के अंदर ये पिपासा थी कि ज्ञान कहाँ पे मिले, भले व्यापार के लिए वो गए हो, लेकिन उनको व्यापार कुछ दिखाई नहीं दिया, ना उनको सामान लेना है ना कुछ, लेकिन उनको ये दिखाई दे रहा है कि ज्ञान और मंदिर कहाँ पे है, जहाँ साधुजन कहाँ पे। तो उसी प्रकार हम, हमारे अंदर जो इच्छाएं हैं, हम भी बाहरी दुनिया पे वही देखते हैं। और जिस दिन हमें उस परम सत्य की पिपासा हो और अंदर हमने वो बिठा लिया, इच्छा जगा लिया, तो हम स्वयं उस धामधनी को खोजने लग जाएंगे, उसके प्रति चितवनी और ध्यान साधना करने लग जाएंगे। तब जाकर अब यहाँ पे 16 साल के बाद यही घटना होती है कि मैं किस प्रकार से अब कच्छ देश के लिए जाऊं। तो वहाँ पे एक बार एक घटना होती है।
खांडा बिहाने को जाता था कच्छ में।
तो कच्छ देश में उसी गांव के एक वजीर है और वो वजीर अपने राजकुमार के जो विवाह है उसके लिए कच्छ देश की ओर जा रहा है। कच्छ देश में जाने के लिए उनको एक अवसर चाहिए था और वो अवसर आज उनको मिल रहा है, तो वो अवसर वो कैसे छोड़ते? तो इसलिए वो दौड़े भागे वहाँ तक पहुँचते हैं और जो इच्छा उत्पन्न हुई थी खुशी व्यक्त करते हुए कहते हैं, यदि आप मंत्री जी, यदि आप वहाँ उस देश में जा रहे हो कच्छ में, तो मुझे भी ले जाइए और मैं जाने के लिए तैयार हूँ। तब मंत्री जी यही पूछते हैं कि क्या तेरे पास सवारी है? और वो कहते हैं मेरे पास सवारी का कोई साधन नहीं। तो मना कर दिया जाता है कि एक 16 साल का लड़का जो परमात्मा की इच्छा करके कच्छ देश जाने वाला है, उसको उस मंत्री को पता तक नहीं कि उसने क्यों मना किया। लेकिन फिर भी वहाँ भी एक परीक्षा ही तो है कि धाम धनी स्वयं परीक्षा ले रहे हैं कि कितना उसके पास वो इच्छा जागृत है या नहीं। हमारे सामने कईयों बंधन आ सकते हैं, वो धाम धनी दुख का पहाड़ भी रख के देख सकते हैं, और लेकिन उस पहाड़ को आप आगे बढ़ के नाक जाओगे या नहीं, आपकी इच्छा वो धाम धनी परीक्षा लेंगे। और उस समय में यदि आपने कह दिया कि नहीं मुझे इस पहाड़ को नहीं चढ़ना, तो हम उस धामधनी को प्राप्त नहीं कर सकते हैं, उस सुख को प्राप्त नहीं कर सकते। लेकिन देवचंद्र जी हैं कि वो कांटों का उस रास्ते को चलने के लिए भी तैयार है। वो कहते हैं कि मैं यदि चल के ही जाना होता तो इनसे पूछ के क्यों बैठूं। तब जाकर वो सोचते हैं कि मैं इनके पीछे पीछे चला जाऊंगा, तो जाकर वो सामान रखने की कोशिश करते हैं। अनेकों सामान है उनके पास, छोटा छोटा टोकरियां हैं उनके पास, रोटी पकाने के लिए जो सामान चाहिए वो है, और जो थोड़ा सा पैसा और अनाज है वो रख लेते हैं। तब एक कटारी और एक तलवार वो अपने साथ रख के अब कक्ष की ओर जाने के लिए तैयार होते हैं। और जब वो देखते हैं कि कहीं बारात ना गई हो तो वो देखते ही वो बारात क्या हो जाता है, छूट जाता है, क्योंकि वो थोड़ा सा आराम कर रहे होते। लेकिन फिर भी वो भागे भागे दौड़ते हुए उनकी जो पग की चिन्ह है उसको आगे बढ़ते हुए वो वहाँ दौड़ते हैं। लेकिन वो कौन है? वो असवारी में बैठे हुए लोग हैं और ये पैदल चल रहे हुए एक छोटे से सोलह साल के बालक हैं। तो इस प्रकार से वो भागते हैं कि वहाँ पे अब क्या होता है।
यो करते चले जाते एक शख्स दिया दीदार।
तो इस प्रकार से जब वो जा रहे हैं, शुरुआत में जब जाते समय लगभग सांझ होने वाला होता है, लेकिन जब उस कक्ष के देश जहाँ जाने से पहले पूर्व में वहाँ पे एक भूमि है जहाँ पे ना कुछ घासें हैं ना वन है, वो सिर्फ एक मरुभूमि है, ना पानी मिलता है ना कोई बस्ती है। उस बस्ती में, उस मरुभूमि में वो दौड़ रहे हैं, उनका पैर दर्द कर रहा है, उनका पेट दर्द कर रहा है, लेकिन फिर भी एक तड़प है और वो भागे जा रहे हैं। एक बालक उस समय में क्या सोचेगा? उस समय में उसको भय है कहीं यहाँ पे कोई चोर आके मुझे ना मार दे, मेरी इच्छा है कि मैं परमात्मा को पाऊं, लेकिन फिर भी वो उस इच्छा के तड़प के कारण वो भागा जा रहा है धीरे धीरे। तब जाकर अब एक शख्स का दर्शन होता है। वो शख्स आता है, किस प्रकार से वो ये एक सिपाही का भेष में आता है, वहाँ पे धामधनी एक चौपाई के रूप में कह रहे हैं,
ए भेष सिपाही का कमर कटारी तलवार।
ये भेष सिपाही का कमर कटारी तलवार। तो इस प्रकार से उसके क्या है हाथ में, एक बर्छी है, तलवार है, उसके मुंह में दाढ़ी है और दिखने में ही ऐसा लगता है कि क्रूर व्यक्ति है। वो दूर दिखाई दे रहा है, लेकिन भय के कारण उनके बुद्धि अब काम नहीं करती और वो जो शख्स दिखाई दे रहा है वो तुरंत अब सामने आ जाता है और वो अब जोर से चिल्लाते हुए ये कहता है कि जो तेरे तलवार तूने रखा हुआ है उस तलवार को छोड़ दे। और यहाँ चौपाई में अब उस शख्स के विषय में कहा जाता है,
तुरंत तलवार छोड़ के दई हाथ श्री राज।
तो वो शख्स कौन था? तो वो शख्स स्वयं श्री राज हैं। इस प्रकार से यहाँ पे चौपाई कह रही है। वो शख्स जो एक मनुष्य तन में आया, वो शख्स जो दिखने में ही क्रूर था, जो शख्स हाथ में बर्छे लेते हुए उस एकांत स्थान पे आया, लेकिन क्यों आया और किसके लिए आया?
हम सोचते हैं कि वो धाम धनी हमारे लिए आए हैं या नहीं, वो क्या हमें हाथ पकड़ेंगे या नहीं, लेकिन वो धाम धनी हमारे हाथ हमेशा पकड़े हुए हैं। और यदि हम उसी प्रकार से देवचंद्र जी के 10% भी समर्पण कर ले तो स्वयं धामधनी आकर हमारे हाथ को पकड़ेंगे। तो उस प्रकार से अब श्री राज जी तो हैं, लेकिन उनको ये तक पता नहीं कि वो स्वयं धामधनी है। वो तो यही सोच रहे हैं कि कोई लुटेरा है, कोई मुझे क्या करेगा, वो स्वयं मुझे मारने के लिए आया हुआ है। तो वो डर से तुरंत अपना हाथ का जो तलवार है वो दे देता है। अब वो उनका जो गठरी है उसको भी ले लेते हैं और तुरंत लेने के बाद वो कहते हैं कि इस चादर पे लेट जाओ। और लेटने के बाद जो दर्द है उनके पेट का वो समाप्त कर देते हैं, उस दर्द को वो मिटा देते हैं। और उनको उठाने के बाद अब वो कक्ष की ओर ले जा रहे हैं। लेकिन देवचंद्र जी को ऐसा ही लग रहा है कि ये मुझे मारेगा तो नहीं, लेकिन ये जरूर मुझे गुलाम बनाएगा और काम कराएगा। तो वो यही सोचते हुए उनके पीछे पीछे जा रहे हैं। अब श्री राज जी स्वयं देवचंद्र जी से बातें करते हैं, लौकिक बातें ही करते हैं, लेकिन बातें करते हुए उनको उस स्थान तक पहुंचा देते हैं जहां पे उनको जो वजीर है और जो उनके मंत्रीगण है, वहां पे वो पहुंचने के बाद धामधनी क्या कहते हैं?
श्री देवचंद्र जी उत्तर दिया रहे उमरकोट गाम।
तो इस प्रकार से जो लौकिक बातें हमने कहा था, तो नाम से शुरू होता है, माता-पिता का नाम को पूछा जाता है, वहाँ के वजीर कैसे हैं और किस प्रकार से वो आपको वहाँ कार्य करते हैं। इस प्रकार से प्रश्न पूछने के बाद अब वो जाकर जहाँ पे उनके वजीरों और मंत्रियों, मंत्रियों ने जो स्थान बनाया होता है वहाँ जाकर वो कहते हैं, जब वो तलवार देवचंद्र जी को देते हैं फिर से वापस और गठरी को वापस देते हैं और वो कहते हैं वो उस स्थान पे देखो कहीं वो तुम्हारे आदमी तो नहीं। और जब वो पीछे मुड़ के देखते हैं तब उनको ये पता चलता है कि वो आदमी तो उनके ही है। लेकिन जब फिर से उस आदमी को धन्यवाद करने के लिए पीछे फिरते हैं तब जाकर वो स्वयं राज्य अब अदृश्य हो जाते हैं। तो इस प्रकार से पिया किए अति प्रसन्न तीन बेर दी-, दिए दर्शन। प्रथम बार का दर्शन स्वयं मोहम्मद जी के रूप में उन्होंने दिया, ऐसा कहा जाता है। तो इस प्रकार ये पहला दर्शन है जहाँ पे धनी श्री देवचंद्र जी को ये पता नहीं कि वो स्वयं धामधनी को पा चुके हैं। लेकिन जब अब पता चला कि वो बंदा जो आया था और उनके हाथ को पकड़ते हुए, अर्थात उनके साथ-साथ उनको यहाँ तक ले आया, उस कष्ट से दूर किया, तब जाकर वो रोते हैं और रोने के बाद अब तो उनको उस वजीर के पास जाना ही था, तो वजीर के पास जाके उनसे भेंट करते हैं। और भेंट करने के बाद जब वो प्रश्न पूछता है कि किस प्रकार से तुम यहाँ पे आ पहुँचे, हम तो असवारी पे थे और तुम पैदल पैदल थे, तब वहाँ पे देवचंद्र जी जवाब कैसे देते हैं?
तुम्हारे पीछे चले आए, कदमों पर कदम धरे।
तो वो यही कहते हैं कि तुम्हारे जो कदम थे ना, उसी कदम के पीछे पीछे होते हुए आ गया। जैसे हवा बहती है उसी तरह से मैं भी बहता हुआ आ गया। सुनने में एक कविता के जैसा लगता है कि उन्होंने ये क्यों कहा, लेकिन वही ब्रह्म सृष्टि है, उनका यही लक्षण है कि जो घटना उनके साथ होती है वो हमेशा उस संपदा को छुपाए रखते, वो किसी को ये व्यक्त नहीं करते, चाहे वो सपना में ही राजी को क्यों दर्शन ना कर ले, अपने Satguru के आशीर्वाद जो सपने में क्यों ना मिले उसको भी वो किसी को नहीं कहते। उसको याद करते हुए वो खुश जरूर होंगे, लेकिन दूसरे को कभी नहीं कहेंगे। तो इस प्रकार के जो लक्षण है धामधनी देवचंद्र जी यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहे हैं कि बीतक के माध्यम से कि ब्रह्म हमेशा हमें अपने जो संपदा है, धन है, उसको छुपाना चाहिए। तब आगे बढ़ते हुए वो कक्ष में यहाँ पे पहुंच जाते हैं और अपने वजीर के साथ अब कक्ष की ओर चल देते हैं। कक्ष में बहुत खोज होता है, वो खोज करने के लिए आया है। एक थोड़े से समय के लिए मंदिर में रहते हैं। मंदिर पे वही बात सुनाई देती है कि मूर्ति ही परमात्मा है और उनको परिक्रमा करके ही वो परमात्मा मिल सकता है। लेकिन पांच बरस के अनुभव के आधार पे वो ये कह सकते हैं कि मूर्ति में कुछ नहीं है। तो मूर्ति को छोड़ते हुए अब वो सन्यासी की ओर जाते हैं। दत्तात्रेय सन्यासी के पास जो एक मठ है, उनके पास जाकर वो साधना का विधि सीखते हैं। दत्तात्रेय एक ऋषि हुए जिन्होंने चौबीस गुरुओं को धारण किया। गुरु कौन है? गुरु वो है जो अंधकार से परे हमें ले जाए। उसी प्रकार से यहाँ पे दत्तात्रेय जी गुरु उसी को मानते हैं जो हमें ज्ञान दे। ज्ञान हो सकता है एक छोटा सा बालक दे सकता है, हो सकता है एक वृद्ध दे सकता है, हो सकता है एक वस्तु दे सकता है। लेकिन उसी प्रकार से दत्तात्रेय जी ने अजगर को, एक वेश्या को तथा अनेकों लोगों को उन्होंने गुरु माना। और किस प्रकार से उन्होंने ज्ञान लिया? एक अजगर से उन्होंने ये देखा कि वो जो अजगर है अपने लक्ष्य को पकड़ने के लिए कितना शांत रहता है, ना उसका शरीर हिलता है, ना ही उसके जीभ लपलपाता है। वो धैर्य के साथ वो लक्ष्य की ओर आता है और जो लक्ष्य सामने आते हैं वो झपट के उसको पकड़ लेता है। हाँ, उसी प्रकार हमें भी साधना कैसे करनी चाहिए। जो लक्ष्य है उसको साधते हुए हम साधना पे बैठे, अपने ये शरीर है उसको ना हिलाए, और जब ये शरीर ना हिले तब लक्ष्य सामने धीरे धीरे करके आएगा, और जब लक्ष्य ही सामने होगा तो उसको झपट के पकड़ लेना चाहिए। उसी प्रकार जो वेश्या कही जाती है उनसे भी हमने उस दत्तात्रेय ने ज्ञान सीखा। उन्होंने ये सीखा कि एक वेश्या है रात में किस प्रकार से अपने प्रेमी को राह देखती रहती है, वो छटपटा रहती है और वो कभी सोती नहीं उस समय। उसी प्रकार से एक साधक को जीवन पे किस प्रकार से अपने परमात्मा को खुद वेश्या की जैसे होके अपने परमात्मा को एक प्रेमी मानना चाहिए और उनके राह को रात दिन देखना चाहिए जब तक वो स्वयं हमारे हृदय पे प्रवेश ना कर ले। तो इस प्रकार के जो साधना है वहाँ दत्तात्रेय के जो संन्यास मत है, तो देवचंद्र जी वहाँ से अब मंत्र दीक्षा ले लेते हैं। मंत्र दीक्षा लेने के बाद वहाँ पे लगभग एक दो महीने रहते हैं, और लेकिन उनके हृदय पे कुछ महसूस ना होने के कारण, वो आनंद ना आने के कारण वो उस संप्रदाय को छोड़ के अब दूसरे मत को देखने जाते हैं, जहाँ पे अब वो कनफटे करके एक संप्रदाय में पहुंचते हैं। गोरखनाथ, मत्स्येंद्रनाथ जैसे एक महान विभूति योगी हो चुके हैं जो योगियों के उच्च नाम पे गिने जाते हैं। उनके गोरखपुर तथा अन्य उज्जैन स्थानों पे मंदिर बने हुए हैं, तो उनको पूजने के लिए भी आज दुनिया में अनेकों भीड़ है। उसी प्रकार उस समय में भी भीड़ था और उसी भीड़ के चलते हुए देवचंद्र जी भी उनके पास चले जाते हैं। वहाँ पे भी अब वो साधना रत करते हैं, लेकिन वहाँ पे भी कुछ ना मिलने के कारण अब जाकर वो आगे बढ़ते हैं, राजगुरु के पास जाते हैं। राजगुरु वो है जो राजाओं का जो गुरु होता था उनको राजगुरु कहा जाता था, और राजगुरु के पास हमेशा ज्यादा ही शिष्य रहते हैं। जिस प्रकार एक राजा है वो एक महान विभूति है और उसको कोई जनता क्या करेगा, जैसे राजा करेगा उसी प्रकार से जनता भी व्यवहार करेगा। इसीलिए जब राजा ही एक राजगुरु के चरण मस्तक को छूता है तब उस जनता भी एक राजा को देखकर उनके चरणों पे पड़ जाता है, भले उसके पास ज्ञान हो या ना हो। तो उस प्रकार से राजगुरु के पास भी अब देवचंद्र जी जाते हैं, लेकिन वहाँ पे भी ज्ञान और ध्यान की साधना की वो व्यक्तित्व ना मिलने के कारण वो वहाँ से चल देते हैं।
आखिर वो कहाँ कहाँ नहीं जाते, वो मुल्लाओं के पास जाते हैं, वो जाते हैं अनेकों ब्राह्मण सन्यासियों के पास, और वो इस प्रकार से भटकते हुए अंतिम में कहाँ पहुंचते हैं?
फिर भोजनगर जाय के तीन शहर में।
तो अब जाकर अंतिम में जब उनके अनेकों वर्ष बीत चुके हैं, वो साधना कर रहे हैं जिस प्रकार से उन्होंने सीखा, लेकिन आज दिन तक वो लक्ष्य नहीं मिला, तब जाकर अब भोजनगर में वो पहुंचते हैं। भोजनगर पे हरिदास जी रहते हैं जो राधा वल्लभी मार्ग के थे। वो क्या करते थे, वो हर समय अपने जो आराध्य हैं बाल मुकुंद जी हैं, बाकी बिहारी हैं, उनको हर समय पूछते थे। जैसा मौसम होता था उसी प्रकार की वो सेवा भी करते। तो वो ही भाव को देखकर, उसी समर्पण को देखकर अब देवचंद्र जी उनके अधीन हो जाते हैं। लगता है कि यही दीक्षा देने के लायक है। यदि इनमें से जितने भी सन्यासी थे उनमें भले ही ज्ञान था लेकिन समर्पण का भाव नहीं था, लेकिन ये व्यक्तित्व जो आज मंदिर पे पूजन कर रहा है, लेकिन फिर भी उनके वो भाव को देखकर वो वहां पे जाते हैं। आप सबको विदित ही है, मूर्ति पूजन से कुछ होने वाला नहीं है, मूर्ति पूजन से दर्शन होने वाला नहीं है। लेकिन देवचंद्र जी ने पाँच साल तक स्वयं अपने घर के स्थान पे उमरकोट में ये कार्य कर चुके हैं। आने के बाद उनको यह ज्ञान हो चुके हैं कि कच्छ देश में कि मूर्ति को पूजन नहीं करना चाहिए। अब जाकर यहाँ आने के बाद उन्होंने फिर से जो मूर्ति पूजक है उनको क्यों लिया, उनको ही गुरु बनाने के लिए उन्होंने क्यों चुना? तो इसका उत्तर यही है कि हरिदास जी को जो व्यक्तित्व और जो समर्पण और श्रद्धा भाव है उनको देखकर उन्होंने ज्ञान लेने की सोची, ना कि उन्होंने ये सोचा कि मूर्ति पूजा कर रहे हैं। तब जाकर वहां पे वो प्रवेश होते हैं और स्वयं भी अपने गुरु के मानते हुए उनको सेवा करने लगते हैं। अब आगे
मारग राधा वल्लभी में लेने नाम सुमिरन।
तो हर सेवा करते हुए जब आगे बढ़ते हैं तो गुरु जी को ये पता चलता है, हरिदास जी को, कि ये बंदा कौन और किसका है। मत्तू मेहता के घर के ये लड़का है और ये घर छोड़ के भागा हुआ है। तब जाकर मत्तू मेहता जी को ये कह दिया जाता है कि हाँ, तेरा पुत्र यहाँ पे आया हुआ है और उसको ले जा। जब मत्तू मेहता आते हैं, अपने पुत्र को समझाते हैं, तब देवचंद्र जी नहीं मानते, तब वहाँ पे रुआवासी होता है। एक परिवार का एक माता है और पिता है जो सांसारिक बंधन में अपने पुत्र को रखना चाहता है। वो चाहता है कि मेरा पुत्र या पुत्री मुझे बाद में कमा के खिलाए, लेकिन कोई भी ऐसा नहीं चाहेगा कि उनका पुत्र या पुत्री सन्यासी बन के, धर्मात्मा बन के इस समाज का सुधार करे तथा अपना खुद का आत्मा का कल्याण करे। तो इस प्रकार देवचंद्र जी को भी समझाया जाता है मायावी रूप में कि तुम माया पे आ जाओ, तुम्हें घर मिलेगा, तुम्हें परिवार मिलेगा, तुम्हें धन दौलत भी मिलेगा। लेकिन देवचंद्र जी हैं जो सिर्फ परमात्मा की खोज में लगे हुए थे और आज भी लगे हुए हैं, और बाद में भी जब तक उनको प्राप्त नहीं होता तब तक वो लगे ही रहे। तो इस प्रकार जो देवचंद्र जी की अटूट विश्वास थी, तो वो ही को प्रार्थना करते हुए अब वो आगे बढ़ते हैं, वो मना करते हैं। लेकिन अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि अब समय आता है कि वो दीक्षा ले ले। समय है दीक्षा लेने का, लेकिन उसी दिन उसका पिताजी भी सोच लेते हैं कि शादी भी इनका करा देंगे तो क्या हो जाएगा, एक माया का बंधन हो जाएगा। तब जाकर वहाँ पे शादी करने का दिन भी उसी समय जुड़ता है। तब स्वयं देवचंद्र जी वहाँ पे अब भद्रवेश होके अपने गुरु के पास जाते हैं। भद्रवेश किसको कहते हैं? भद्रवेश जहाँ पे स्वयं को बाल को मुड़ाना होता है, उस समय की बात है। भद्रवेश जहाँ पे धोती और कुर्ता को पहनते थे। आज के मॉडर्न जमाने में तो भद्रवेश टाई, शर्ट, पैंट लगाने को कह-, कहा जाता है, लेकिन उस समय देवचंद्र जी ऐसे भद्रवेश किस प्रकार से उन्होंने लगाया और किस प्रकार से दीक्षा पाया, वो हमें समझना चाहिए और हमें अपनाना भी चाहिए। तो इस प्रकार देवचंद्र जी जब भद्रवेश धारण करके आते हैं तो उनको अब दीक्षा दी जाती है।
भजमन श्री वृंदावन कुंज विहार नित विलास।
तो यहाँ पे भजमन श्री वृंदावन कुंज बिहारी नित्य विलास मंत्र दिया जाता है कि वो नित्य वृंदावन पे लीला करने वाले, जो कुंज वन है उसमें लीला करने वाले को हमेशा याद रखना, कुंज बिहारी नित्य विलास। इसलिए इस मंत्र को मनन करना वो कहते हैं। मननात् इति मंत्रः, मंत्र का अर्थ ही यही है कि उसका मनन किया जाए।
तारतम मंत्र का यदि हम ध्यान की अवस्था पे जब Satguru कहते हैं कि दो बार तारतम का मौन जप करो, तो सिर्फ वहाँ पे मंत्र नहीं जपना कि निजनाम श्री जी साहेब जी अनादि अक्षरातीत, वहाँ पे उसका मंत्र का अर्थ भी जानना है कि वो मंत्र क्या कह रहा है, किस प्रकार से हमें ये कह रहा है कि हम ब्रह्म सृष्टि हैं और दूसरे ब्रह्म सृष्टि को जगाना है, किस प्रकार से वो कह रहा है कि हम उस परम धाम के हैं, ना ही इस निराकार के हैं, ना ही योग माया के हैं और ना ही इस अक्षर धाम के हैं, हम हैं तो उस परम धाम के। जब इस प्रकार से मंत्र को मनन करेंगे तब उस मंत्र की शक्ति हमारे अंदर प्रवेश करेगा। तो इसीलिए वहाँ पे उस मंत्र को स्वयं देवचंद्र जी को दिया जाता है। अब देवचंद्र जी जब इस ज्ञान को लेते हैं और अंदर प्रवेश कराते हैं, तब जाकर शादी के जो माहौल था उस समय वो पहुंचते हैं। वहाँ पे वो देखते हैं कि उनके पिता उनको देखने के बाद रूठे हुए हैं, वो रो रहे हैं और वो स्वयं अब आके अपने पुत्र को कहते हैं या तो तू शादी कर ले या तो यहाँ पे कुछ अनिष्ट होगा। तब जाकर देवचंद्र जी अपने माता-पिता के दबाव में आने के कारण वो अब शादी कर लेते हैं। लेकिन वो इतना तो कह ही देते हैं कि जिस आत्मा का जो प्रियतम है, मेरे अंदर जो आत्मा है उसका प्रियतम के साथ मेरा शादी तो हो चुका है। तो इस प्रकार इस भाव में जब वो मंत्र लेते हैं तब जाकर अब आगे बढ़ते हुए वो किस प्रकार से दूसरा दर्शन करते हैं, किस प्रकार वो आगे बढ़ते हुए स्वयं धामधनी उनको साक्षात्कार देते हैं, वो आगे कल के हम चर्चा पे सुनाएंगे। तो इस प्रकार आज हमने ये जाना कि खोज किस प्रकार से करना चाहिए, किस प्रकार हम अपने आप को दृढ़ बना सकते हैं, किस प्रकार एक बीज तो हमारे अंदर भी है, लेकिन उस बीज को कब और कैसे उसको वृक्ष के रूप देकर हम भी करोड़ों गुना बीज को उपजा सकते हैं और दूसरे को दे सकते हैं। तो यही चीज़ आज के हमने इस बीतक के चर्चा में सुनी। तो आप चौपाई को दोहराएंगे।
भजमन श्री वृंदावन,
भज मन श्री वृंदावना,
कुंज विहार नित विलास,
कुंज बिहारी नित्य विलास,
एह राखो तुम दिल में,
ये राखो तुम दिल में,
सुमरो कर विश्वास,
सुमरो कर विश्वास,
सुमरो कर विश्वास।
सुमरो कर विश्वास। Prannath प्यारे की।